आपके स्क्रीन पर जो सुअर दिख रहा है उसके शरीर पर एक दिल धड़क लगाया गया है। अगर वो सही तरीके से धड़कता रहा तो हमारे आपके दिल में भी धड़क सकता है। सुअर के शरीर में रॉकेट टेक्नोलॉजी से एक कृत्रिम दिल लगाया गया है। ISRO के वैज्ञानिक अपने इस कमाल में सफल रहे तो सोचिए मशीन का दिल धड़केगा, कहीं हम और आप इंजन की तरह स्टार्ट ना होने लगे सुबह सुबह। ISRO के वैज्ञानिक डॉक्टर के सिवन निदेशक हैं विक्रम साराभाई स्पेस सेंटर के तिरुवनंतपुरम के। उन्होंने कहा है कि रॉकेट में जो सामग्री इस्तेमाल होती है उसी से और उसी टेक्निक से इस दिल को बनाया गया है। ये हार्ट के ट्रांसप्लांट में काफ़ी उपयोगी है। सुअर पर जब इसे टेस्ट किया गया तो देखा गया कि वो जिंदा है और ठीक ठाक काम कर रहा है। अब दूसरी तस्वीर आपको दिखाता हूं। विक्रम साराभाई स्पेस सेंटर में एक और कमाल की चीज विकसित हो रही है। इसे आप इस फूल के ऊपर देख सकते हैं। ये दुनिया का सबसे हल्का मटेरियल है, सिलिका एरोजेल, अगर मैंने ठीक से उच्चारित किया है तो, जिसे फ्रोजन स्मोक यानी जमा हुआ धुआं भी कहा जाता है। ISRO के वैज्ञानिकों ने रॉकेट के इंजनों को बाहरी तापमान से बचाए रखने के लिए इस एरोजेल को तैयार किया है। एक तरह से ये रॉकेट की चादर है, इसे आप उड़ा सकते हैं एक तरह से आप समझिए, और अपने लिए थर्मल जैकेट बनाकर सियाचिन जा सकते हैं। अगर आप खिड़कियों पर लगा दें तो यह भी बताया गया है कि इमारतों को इससे ठंडा रखा जा सकता है। हमारे साथ साइंस एडिटर पल्लव बागला हैं, उनसे जरा बात करेंगे इस दिल के बारे में जो सुअर के शरीर पर लगाया गया है। ये हो जाएगा तो क्या हो जाएगा हमारा और आपके जीवन का, और क्या हो रहा है ये ये प्रयोग जो है वो क्या है प्रयोग?
देखिए, प्रयोग जो है ये नया है।
हम्म।
जो टर्मिनली इल पेशेंट्स होते हैं, जिनके लिए हार्ट ट्रांसप्लांट की ज़रूरत है, अगर उनको कोई तरीके से आप जीवन दान दे सकते हैं तो एक तरीका है हार्ट ट्रांसप्लांट।
हम्म। हम्म।
दूसरा तरीका है अगर आप उनके लिए जो left ventricle normally जहां से blood पंप होता है, उस हार्ट का जो पार्ट है left ventricle होता है, अगर उसको आप पंप करने में सहायता दे सकें तो ये जो डिवाइस बनाई है ISRO ने, वो एक टाइटेनियम एलॉय की है जो कि बायो कंपैटिबल।
हम्म। हम्म। ये बना दी गई है, मतलब बन गई है।
बिल्कुल ये बन गई है, मैंने अपने हाथ से देखी थी और ये सुअर के ऊपर टेस्ट की गई है।
हम्म। हम्म।
और जो डॉक्टर कार्डियोलॉजिस्ट हैं उन्होंने मेरे को बताया All India Institute of Medical Sciences के और त्रिवेंद्रम में जहां टेस्ट हुआ है श्री चित्रा तिरुमल वालों ने, कि सबसे अच्छा मॉडल हार्ट की टेस्टिंग के लिए सुअर का ही होता है, क्लोजेस्ट।
हम्म। हम्म। हाँ। हम्म। अच्छा, ओके।
तो हार्ट का जो टेस्ट हैं वो हरदम पिग्स पे ही होते हैं। तो पिग्स पे टेस्ट किया गया है, पांच आधे दर्जन पिग्स पे टेस्ट किया, छह घंटे तक का एक्सपेरिमेंट था और छह घंटे वो सुअर जो था वो जिंदा रहा।
ओ। हम्म। तो ये मशीन और लोगों को कब तक उपलब्ध हो पाएगी? ये सब क्या प्रक्रिया है जिससे एक तो ISRO के वैज्ञानिकों, डॉक्टरों को हमारी तरफ से भी बधाई, कुछ हमारा भी सोच रहे हैं।
देखिए, अभी तो ये
<laughs>
नहीं, देखिए वो आपका सोच रहे हैं जरूर, क्योंकि ये काम जो है ISRO बनाता है, हल्के से हल्के रॉकेट बनाने की कोशिश करता है, उसके लिए मटेरियल ढूंढता है, ऐसे पंप बनाता है जो सालों साल चल सके, जो फेल नहीं हो।
हाँ। हम्म। हम्म।
तो वही उनको ISRO को एक कार्डियोलॉजिस्ट हैं बॉम्बे के, उन्होंने सलाह दी कि आपके पास ये टेक्नोलॉजी है, मटेरियल है आपके पास, टेक्नोलॉजी है, अगर आप इसको जोड़ करके ऐसा कोई हार्ट डिवाइस बनाएं तो बहुत लोगों का फायदा होगा।
हम्म। हम्म। और ये प्रयोग कितने दिनों में इन लोगों ने बना दिया मशीन?
ये करीबन यहां तक आने में कई वर्जन बने इसके और छह साल लग गए उनको, छह साल लगे।
कई वर्जन, मतलब कई साल लगे होंगे, छह साल लगे, छह साल।
देखिए कोई आसान काम नहीं है।
हम्म। और ये इस तरह का मटेरियल की हार्ट, मतलब अपने दर्शकों के लिए हार्ट की मशीन जैसे हो, मशीन है, हाँ, तो वो दुनिया के और देशों में भी इस तरह से तरीका आजमाया गया या पहली बार हमने हिंदुस्तान में किया है?
ये हार्ट की मशीन है जो left ventricle में फेलियर होता है उसकी, वैसे नहीं नहीं और देशों में बना हुआ है और हिंदुस्तान में All India Institute of Medical Sciences में आदमियों के ऊपर इंपोर्ट करके ये लगाया गया है।
हाँ, अच्छा,
और लेकिन वहां से उसको इंपोर्ट करना और लगाने में एक करोड़ से ऊपर की ज्यादा कॉस्ट आती है और जो ISRO ने बनाया है वो सवा लाख रुपए का पड़ रहा है उनको बस।
ओ, बस।
लेकिन देखिए उसमें फर्क है, क्योंकि टाइटेनियम की टेक्नोलॉजी ISRO ने मास्टरी कर रखी है, क्योंकि उनको रॉकेट इंजन पे चाहिए, इलेक्ट्रॉनिक्स उन्होंने मास्टरी कर रखी है, उनको तो केवल इसको एक तरह से ढालना था एक नए प्रयोग के लिए।
हम्म। अब इसको बहुत ज्यादा उत्पादन करने की जरूरत है, मतलब वही बच गया है,
अभी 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 तो इसकी टेस्टिंग और होनी है।
टेस्टिंग और होगी,
देखिए अभी तक छह घंटे के लिए पिग्स पे लगाया गया है, जो कि एंड एंड रिजल्ट था।
पर फिर भी ये इस सुन के ही अच्छा लगता है कि कुछ ऐसा आने वाला है जिससे राहत मिलेगी। और वो जो कपड़ा जो बताया आपने कि जो रॉकेट के चादर का भी काम करता है, खिड़की में लगा दे तो शायद एसी भी ना लगानी पड़े, लगाना पड़े।
वो देखिए जैसे स्वेटर और कंबल होते हैं वैसे ही वो इंसुलेटर है, लेकिन क्योंकि उसमें निन्यानवे प्रतिशत हवा है तो एक बहुत कामयाब इंसुलेटर है।
हाँ। हम्म। हम्म।
और ISRO ने उसको बनाया है रॉकेट इंजन पे लगाने के लिए, खासकर जो क्रायोजेनिक इंजन है उसको कवर करने के लिए, या जैसे हमारा चंद्रयान का रोवर जाएगा चंद्रयान टू पे जो चांद पे लैंड करेगा उसको प्रोटेक्ट करने के लिए।
हम्म। ठीक है। हम्म। हम्म। हम्म।
लेकिन उसी को अगर आप कपड़े में बीच में डाल दें तो सियाचिन में जो हमारे सोल्जर्स हैं, जो सिपाही हैं, उनके भी काम आ सकता है।
हम्म।
अगर इसी तरह का मटेरियल
हम्म। जो बर्फ में दब भी जाएं तब भी शायद बच सकते हैं वो।
बहुत बहुत देखिए जितना वो इंसुलेटर बढ़िया है उतना ही हीट वो उस सोल्जर के लिए संभावना बढ़ जाती है।
हम्म। बचने की संभावना बढ़ती चली जाएगी। हम्म।
तो अगर वो हनुमंता कोपड़ साहब के पास होता तो शायद उनकी जान बच सकती थी।
हम्म।
देखिए वो छह दिन तक सांस लेते रहे उस बर्फ में दबे हुए।
और ये दुनिया में पहले हम लोग बना रहे हैं, मतलब ISRO.
नहीं, दुनिया में ये बना हुआ है, लेकिन ये बहुत गार्डेड टेक्नोलॉजी होती है, जैसे ISRO के डायरेक्टर ने मेरे को बताया, देता नहीं है।
हम्म। कोई देता नहीं है तो अपना ही बनाना पड़ता है।
ये इस तरह की चीजें आपको अपने आप बनानी पड़ती हैं, आगे बढ़ानी पड़ती हैं और मैन्युफैक्चर जो है उसको अपने लेवल पे करना पड़ता है।
हम्म।
ये ऐसी चीजें कौन देता है किसी को?
हम्म।
क्योंकि आप जिसको देगा वो आगे बढ़ा लेगा इसको अपने अपने बेनिफिट के लिए, कमर्शियल यूज के लिए।
हम्म। तो ISRO का एक पक्ष ये भी रहता है जो आपकी बातों से लग रहा है कि जिंदगी तो आसान की जाए, खर्चा भी कम हो।
नहीं, खर्चा तो देखिए इसमें ऑटोमेटिकली कम होगा, क्योंकि काम तो वो रॉकेट इंजन के लिए कर रहे हैं, उसमें से थोड़ा सा समय और पैसा इसके लिए निकाल दिया।
हम्म। निकाल के ये भी बना दे रहे हैं।
तो स्पिन ऑफ टेक्नोलॉजी जिसको बोलते हैं, जो स्पिन ऑफ का काम होता है वो अक्सर पब्लिक गुड के लिए बहुत फायदा करता है और लागत कम होती है।
हम्म। पर पल्लव साहब, जो जो शुरू में जो हार्ट मशीन की बात हो रही है वो आ, मतलब छः साल लगे यहाँ तक पहुँचने में, और टेस्ट के बाद आदमी पे लगाया जाएगा, टेस्ट के बाद, ये एक क्रांतिकारी चीज होगी। मतलब हिंदुस्तान।
नहीं, क्रांतिकारी तो होगी। देखिए अभी या तो आप हार्ट ढूंढिए हार्ट ट्रांसप्लांट के लिए, या आप करोड़ रुपए खर्च करके बाहर से मंगाइए।
हम्म। हाँ। हम्म।
अगर आपको लाख दो लाख रुपए में ISRO का बनाया हुआ हार्ट मिल जाए, जो आपके जिसका हार्ट फेलियर हो रहा है या लेफ्ट वेंट्रिकुलर फेलियर हो रहा है, उसमें लग सके।
हम्म। हम्म।
ये दो तरह से लगती है मशीन, या तो अंदर लग जाती है बॉडी में, और देखा जाए तो क्या है, जैसे हमारे कूलर होते हैं, कूलर में जो टुल्लू पंप है या पंप है, ये बेसिकली तो पंप वही है, लेकिन हाँ टुल्लू पंप बिल्कुल बिल्कुल वैसे ही है, क्योंकि सेंट्रीफ्यूगल पंप है उसमें
हम्म। हम्म। हाँ। हाँ। अब हम लोग टुल्लू पंप लगा के चलेंगे। बहुत बहुत शुक्रिया पल्लव साहब, ISRO को भी बधाई। और हम चाहते हैं कि रॉकेट बनाने के साथ साथ वो साइड में जल्दी वाला काम, साइड वाला काम जल्दी कर दें।
वो तो जरूर करेंगे।